कोरोना वैक्सीनेशन का अगला चरण एक मई से शुरू होने वाला है। उसमें अठारह साल के ऊपर के सभी प्रौढ़ लोगों के लिए वैक्सीनेशन किया जाने वाला है। उसके लिए रजिस्ट्रेशन ज़रूरी है और अपॉइंटमेंट लेना वो भी बहुत ज़रूरी है। तो आज हम देखेंगे अपॉइंटमेंट कैसे लेते हैं। कोरोना वैक्सीनेशन के लिए तीन जगह पे हम रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। एक cowin portal, दूसरा Arogya Setu app और तीसरा Umang App. हम आज देखेंगे cowin portal पे कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाता है। ये सबसे सिंपल प्रोसेस है। पहले हम गूगल में कोविन टाइप करेंगे, C O W I N. उसके बाद cowin portal open होगा। cowin portal open होने के बाद वहाँ पे हमें register oblique sign yourself दिखाई देगा। वहाँ पे क्लिक करने के बाद अगली विंडो ये ओपन होगी। यहाँ पे हमें हमारा मोबाइल नंबर डालना है और गेट ओ टी पी कर पे करके हमारा मोबाइल नंबर वेरीफाई करना है। हमारा मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के बाद हमें अगली विंडो ऐसी दिखाई देगी, जहाँ पे हमें अपना Aadhaar card, PAN card, bank passbook, driving licence, इनमें से एक डॉक्यूमेंट डालना होगा। तो आज हम आधार कार्ड डाल के देखेंगे। आधार कार्ड, उसके बाद आधार नंबर यहाँ पे फिल करना है। ये सब डिटेल हमें करेक्ट फिल करनी है। उसके बाद आधार पे जो जैसा नाम लिखा होगा वैसा ही नाम यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद हमारा जेंडर सेलेक्ट करना है और आखिर में जो हमारा ईयर ऑफ बर्थ है उसे यहाँ पे फिल करना है। ये सब डिटेल फिल करने के बाद ऐड बटन पे क्लिक करना है। ऐड बटन पे क्लिक करने के बाद हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। उसका मैसेज स्क्रीन पे दिखेगा। देखिए हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया है। उसके बाद हमें अपॉइंटमेंट लेनी है। अपॉइंटमेंट यानी वैक्सीनेशन के लिए हमें किस जगह पे, किस वैक्सीनेशन सेंटर पे जाना है और किस दिन जाना है, उसके लिए हम यहाँ शेड्यूल बटन पे क्लिक करेंगे। हम एक मोबाइल नंबर पे चार लोगों का अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। शेड्यूल नंबर बटन पे क्लिक करने के बाद शेड्यूल now पे क्लिक करना है। उसके बाद ये अगली विंडो ओपन होगी। यहाँ पे हम हमारा नज़दीक का वैक्सीनेशन सेंटर चुन सकते हैं। वो हम बाय पिन कोड और बाय डिस्ट्रिक्ट के नाम से चूज़ कर सकते हैं। तो हम अभी डिस्ट्रिक्ट के नाम से चेक करेंगे। तो मैं अभी महाराष्ट्र में मुंबई का देखता हूँ, यहाँ पे कोई वैक्सीनेशन सेंटर अवेलेबल है क्या नहीं।
अभी तो मेरे ख्याल से पोर्टल में अपडेट होना बाकी है। अभी हमने महाराष्ट्र सेलेक्ट किया, उसके बाद मुंबई सेलेक्ट किया और सर्च किया तो ये सारे वैक्सीनेशन सेंटर दिखाई दे रहे हैं और ऊपर है डेट है, डेट और वैक्सीनेशन सेंटर। ये सब वैक्सीनेटर सेंटर अबाउ पैंतालीस ईयर्स के लोगों के सेंटर है, यानी अभी तक हमारा अठारह साल के ऊपर वाला एक भी वैक्सीनेटर सेंटर हमें दिखाई नहीं दे रहा है। हम अगले हफ्ते का आ, देखते अगले हफ्ते है क्या। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगले हफ्ते की डेट भी दिखाई दे रही है, लेकिन कोई भी वैक्सीनेशन सेंटर अठारह साल के ऊपर के लोगों के लिए अभी तक शुरू हुआ नहीं है। तो इसी प्रकार से हम अपना अपॉइंटमेंट सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको पूरा अपॉइंटमेंट कैसे लेना है इसका वीडियो देखना होगा तो मेरा पहले वाला वीडियो आप देख सकते हैं, इससे आपको मदद होगी कैसे अपॉइंटमेंट लेते हैं। अगर जब पोर्टल अपडेट होगा तब मैं वापस एक बार वीडियो बनाऊंगा। Thank you.